Hello friends, last video में मैंने बात की थी Google Chrome की सेटिंग टिप्स एंड ट्रिक के बारे में, जो कि हमारा Part-1 बना था और ये हमारा Part-2 है। इसमें मैं सिर्फ Google Chrome की सेटिंग के अंदर जितने भी सेटिंग ऑप्शन है इन सबको ब्रीफली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए इसको वीडियो को एंड तक देखिए और समझिए कि Google Chrome की क्या-क्या shortcut, shortcut trick and tips हैं और इसकी जो सेटिंग्स में उसमें क्या-क्या काम कर सकते हैं। तो देखिए आपकी जो लेफ़्ट साइड में है ये जो ऑप्शन है, ये सेम ऑप्शन आपके यहाँ पे ब्रीफली है, ये कैटेगरी वाइज है और ये आपका सिंपल सिर्फ ऑप्शन है। तो इसमें देखिए your Google Chrome, जैसे आप क्लिक करते हैं तो देखिए आपका Google Chrome शो करेगा। आप सर्च इंजन पे जाएंगे, क्लिक करेंगे तो सर्च इंजन का ऑप्शन आपका सामने होगा। तो ये सिंपल लेफ्ट साइड में आपका कैटेगरी वाइज है और यहाँ पे आपका ये ब्रीफली एक्सप्लेन किया गया कि इसके अंदर क्या-क्या ऑप्शन हैं। तो देखिए पहले जाते हैं हम your Google Chrome के अंदर। इसमें देखिए आपका पहला ऑप्शन आता है get Google Chrome smart in Chrome. अगर आप पे इस पर क्लिक करते हैं तो आपका ये Google Chrome में साइन इन कराएगा, सिंक्रोनाइज कराएगा कि आप इसमें लॉगिन है या नहीं है। सेकंड ऑप्शन आता है सिंक्रोनस एंड गूगल सर्विस। इसमें आपकी गूगल सर्विस की कुछ सर्विसेज हैं, इसमें आप चेक कर सकते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं डायरेक्ट आपको चलता हूँ सेकंड ऑप्शन पे, आपका <clears throat> ऑटोफिल। पहला ऑप्शन आता है पासवर्ड। यह आपका पहला ये ऑप्शन जो है ऑफर टू सेव पासवर्ड। जब भी आप किसी वेबसाइट के अंदर अपना पासवर्ड लॉगिन करेंगे तो ये ऑफर करेगा। आप इसको अगर ऑफ कर देंगे तो आपका जैसे ऑप्शन आता है ना राइट साइड पे कि सेव पासवर्ड या नेवर, तो ये आपका शो नहीं करेगा। अगर इसको आप ऑफर करेंगे तो ये आपसे पूछेगा कि आपका पासवर्ड सेव किया जाए या नहीं। तो इसको आप चेक कर सकते हैं। अब जितने भी पासवर्ड आपने सेव किए हैं, जैसे मैंने पासवर्ड सेव किए हैं, मेरे सब यहाँ पे शो कर रहा है कि मेरे कौन-कौन सी वेबसाइट के पासवर्ड मेरे पास यहाँ पे से-, सेव्ड हैं। तो यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप किसी वेबसाइट का पासवर्ड भूल गए हैं और वो आपके ब्राउज़र के अंदर सेव्ड है पहले से ही, तो इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये आपसे आपका जो एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड है वो पूछेगा। जैसे इसको आप फिल करते हैं और फिल जैसे मैं पासवर्ड देता हूँ, देखिए मैंने पासवर्ड दिया तो ये मेरे यहाँ पासवर्ड शो कर दिया है कि इसका क्या पासवर्ड है। तो इस तरीके से आप अपने पासवर्ड भी चेक कर सकते हैं अगर आप पासवर्ड फॉरगेट हैं, अगर आपके ब्राउज़र के अंदर पहले से पासवर्ड सेव्ड हैं। तो इसमें आपका ऑटो साइन इन है कि आप इसको ऑटो साइन इन करना है या ऑफ़ करना है कि आपका पहले साइन इन रहे। अब जो आप जैसे पासवर्ड आपने सेव किया है तो साइन इन रहेगा या नहीं रहेगा, तो उसके लिए मैंने इसको ऑन रखा हुआ है। चेक पासवर्ड कि कौन कौन से पासवर्ड आपके सेव है, चेक है। यहाँ पे अभी दिखा रहा है Chrome can not can check your password and sign in. अगर ये जब तक चेक नहीं करेगा जब तक मैंने इसमें कोई साइन इन नहीं किया है, तो इसमें मैंने अभी कभी गूगल जीमेल से साइन इन नहीं किया हुआ है, इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका safety and check. Safety and check में क्या होता है, आपके ब्राउज़र की सेफ्टी है। ये पहले ऑप्शन नहीं था, ये अभी ऑप्शन एंटर हुआ है 2020 के अंदर ही। तो इसमें क्या होता है, Google Chrome आपका सेफ्टी चेक करता है आपकी ब्राउज़र की, आपकी जो जीमेल या जो भी वेबसाइट है उसका जो है सेफ की सेफ्टी है या नहीं है उसको चेक कराता है। देखिए ये पहले ऑप्शन है आपका Chrome can help you save from data breach, bad extension and more. अगर क्रोम क्या कराता है आपका डेटा ब्रीच होने से, मतलब डेटा लॉस होने से, डेटा एक्सप्लोर होने से बचाता है। इसके चेक कराता है, चेक, चेक करता हूँ, देखिए चेक करेगा, इसने चेक किया, update Google Chrome up to date है, Google Chrome मेरा अपडेट है। और जो पासवर्ड है, जब तक मैं साइन इन नहीं करूँगा तो ये पासवर्ड चेक नहीं करेगा कि वो ब्रीच हुआ है, किसी ने देखा है नहीं देखा है। सेफ ब्राउजिंग हो रही है, एक्सटेंशन जो मेरे इसमें ऐड है वो सेफ़ है मेरे, ठीक है। तो इसमें सेफ्टी एंड चेक में अगेन आते हैं हम, इसमें आता है नेक्स्ट आता है आपका प्राइवेसी। प्राइवेसी में आपका देखिए जो क्लियर ब्राउजिंग डाटा, ये आपका सिंपल हिस्ट्री का टाइप है। जैसे आप अपनी हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे आपकी हिस्ट्री यहाँ से डिलीट हो जाएगी। देखिए लास्ट और सिर्फ लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि आप हिस्ट्री कैसे अपनी क्लियर करेंगे। कुकीज़ जो डेटा है वेबसाइट आप यूज करते हैं उसकी क्या होती है, कभी कभी कुकीज़ ऐड हो जाती है आपके उसके वेबसाइट के अंदर या Google Chrome के अंदर, जिसकी वजह से क्या होता है कभी कभी आप जो आपकी जो वेबसाइट यूज कर रहे हैं वो आपका ओपन नहीं हो पाती। तो इसके लिए आपको अगर आप अलाउ करते हैं कुकीज़ तो ये आपका क्या होगा, फिर कुछ वेबसाइट आपको ब्लॉक करेगी, इसलिए मैंने इसको ब्लॉक किया है। तो इसको आप भी block third party cookies block करें। किस मोड में है ये देखिए, जो ब्लॉक किया हुआ है थर्ड पार्टी आपकी इनकॉग्निटो मोड में है, यानी कोई हिस्ट्री इसकी सेव नहीं होगी आपके पास। जो आप थर्ड पार्टी की जो वेब ऐप यूज कर रहे हैं उसकी कोई हिस्ट्री आपके इस ब्राउज़र के अंदर सेव नहीं होगी, कोई कुकीज़ सेव नहीं होंगी। अगर सेकंड ऑप्शन है ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज़, सिर्फ ये आपकी ब्लॉक करेगा पर जो हिस्ट्री कभी कभी क्या होता है सेव हो जाता है। ब्लॉक ऑल कुकीज़, इसमें सब कुछ ब्लॉक रहेगा आपका, इसमें बहुत ऑप्शन है। तो कुकीज़ आपकी प्राइवेसी के अंदर यही आता है। और सिक्योरिटी, ये भी सिंपल आपका ब्राउज़र की सिक्योरिटी है, इसमें तीन ऑप्शन होते हैं आपके, एनचेंस प्रोटेक्शन, स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन और आपकी नो प्रोटेक्शन, मतलब कोई भी प्रोटेक्शन नहीं होता। मैंने इसमें चूज किया हुआ है स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन, कि मेरा ये ब्राउज़र प्रोटेक्शन को प्रूफ दे मेरे को कि मेरी जो वेबसाइट है, डाउनलोड है, एक्सटेंशन है, सबको चेक करे वन बाई वन। तो प्राइवेसी सिक्योरिटी में आपका नेक्स्ट ऑप्शन आता है साइट सेटिंग। यहाँ पे साइट की सेटिंग है कि आपको क्या क्या यूज कर रहे हैं, Google Chrome परमिशन किसको देनी है। इसमें आपको परमिशन मिलेगा कि आपको लोकेशन की परमिशन Google Chrome में हो, कैमरा आपका कब आपका ओपन हो, इसकी सब परमिशन आपको यहाँ पे मिलेगी कि माइक्रोफोन आपका ऑफ हो ऑन हो, कब आपका क्या क्या काम करे। तो इसमें आपकी प्राइवेसी के अंदर आता है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका अपीयरेंस। इसमें पहला ऑप्शन है आपका थीम। जब थीम पे आप क्लिक करेंगे आप यहाँ से कोई भी थीम सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जो आपका हेडर है इसकी आपकी थीम चेंज हो जाएगी। आपको इसको देखिए कोई भी थीम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको ऐड टू क्रोम में करेंगे तो ये जो आपकी थीम है चेंज हो जाएगी। देखिए मैं इसको ऐड करता हूँ, देखिए मेरी जो थीम है वो चेंज हो चुकी है। जो मेरी थीम थी पहले क्या थी आपकी वाइट वाइट बैकग्राउंड हेडर हेडर थी। अब नेक्स्ट जब भी Tab ओपन होगा तो येलो साइन से या हमारा क्या होगा, हेडर ऑन होगा। तो मैं इसको दोबारा से चेंज कर देता हूँ, इसलिए इसको रिसेट डिफ़ॉल्ट किया है मैंने। देखिए दोबारा मेरी चेंज हो गई है थीम। इसमें आपका क्या है सोम होम बटन, ये क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी H T T P Google dot in. इसमें क्या कहता है, अगर जो आपका होम बटन, देखिए आपका एक होम बटन है, जब भी आप कोई न्यू Tab ओपन करते हैं तो होम बटन को प्रेस करते हैं तो आपका क्या ओपन होगा, देखिए मेरा ओपन हो रहा है गूगल डॉट इन, यानी मैंने इसमें सेव किया हुआ है। जब भी मैं होम बटन को प्रेस करूँ मेरा गूगल ओपन हो। अगर मैं चाहता हूँ इसको कि मेरी कोई न्यू Tab ओपन हो, देखिए गूगल डॉट कॉम ना हो तो देखिए मैं दोबारा जाता हूँ और इस पर ऐड करता हूँ। देखिए यहाँ पे कोई गूगल नहीं शो कर रहा था, पहले क्या था हमारा गूगल शो कर रहा था। दोबारा अगेन आपको चेक करा देता हूँ। देखिए क्लिक करने के बाद होम पे क्लिक करता हूँ, देखिए गूगल ओपन हो रहा है मेरा। तो इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं जो भी आप Tab चाहते हैं कि ये ओपन हो। अगर आप चाहते हैं होम प्रेस करने के बाद मेरी ये वेबसाइट ओपन हो, उसको आप यहाँ पे डाल भी सकते हैं उसका यूआरएल। सो बुक मार्क, ये आपका अगर आपको इसको ऑफ कर देंगे तो आपको जो बुक मार्क है वो आपका शो नहीं करेगा, तो इसको मैंने ऑन किया है। ये बुक मार्क में मैंने आपको बताया हुआ था। फ्रंट साइज, फ्रंट मतलब जो इसका साइज़ है उसको आप कह सकते हैं लार्ज, स्मॉल, स्मॉल। देखिए कितना स्मॉल हो गया है, तो इसको मैं लार्ज कर देता हूँ। आप अपने हिसाब से इसको फ्रंट, इसका फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं कि फ़ॉन्ट क्या होना चाहिए, कस्टम फ़ॉन्ट्स कर सकते हैं, पेज को जूम इन कर सकते हैं कि जूम कितना पेज का ये हो, 110 हो, इसका साइज़ कितना हो, वो भी आपका फ़ॉन्ट के अंदर आता है कि पेज का जूम कितना होना चाहिए। सर्च इंजन, यहाँ पे सर्च इंजन, अगर इसका क्या मतलब है सर्च इंजन, एड्रेस बार, जो भी आप इंफॉर्मेशन सर्च करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे कुछ भी सर्च करता हूँ वो कहाँ पे जा रहा है, देखिए गूगल के अंदर लेके जा रहा है हमारा सर्च इंजन। अगर चाहते हैं कि आपका जो सर्च, जो भी सर्च करें वो आपका किसी भी ब्राउज़र, जैसे आपका बिंग, याहू इंडिया में या डक, डक गो में आपका सर्च करें, तो उसको आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। मैं इसे आप दिखा देता हूँ, मैंने याहू के अंदर इसको ऐड किया है। अब मैं इसको देखो दोबारा सर्च करता हूँ कुछ, तो ये मेरा याहू के अंदर लेके जाएगा। देखिए ये देखिए ये मेरा सर्च इंजन अब मुझको याहू के अंदर में जो भी इंफॉर्मेशन उसको सर्च कर रहा है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है मैनेज सर्च इंजन। मैं इसको दोबारा गूगल कर देता हूँ। मैनेज सर्च इंजन, यहाँ से आप कोई भी सर्च इंजन ऐड भी कर सकते हैं कि आपका जो भी सर्च इंजन कुछ भी हो, टोर ब्राउज़र, बहुत से ब्राउज़र हैं, उसको आप ऐड कर सकते हैं। अदर सर्च इंजन यहाँ पे भी है, अमेजोन, गूगल मैप्स, बहुत सारे सर्च इंजन हैं, कुछ भी अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है इसमें देखिए आपका default browser, Google Chrome as a default browser. ये क्या होता है, ये आपका नहीं सर्च इंजन, ये नहीं, सर्च इंजन के बाद आता है आपका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र। ये आपका मैंने डिफ़ॉल्ट बनाया हुआ है ब्राउज़र। अगर आपको ये परमिशन माँगता है फर्स्ट टाइम में जब आप इसको इंस्टॉल करते हैं क्रोम किसी ब्राउज़र को, तो वो बोलता है कि आपको ये डिफ़ॉल्ट रहेगा या नहीं। डिफ़ॉल्ट मतलब जैसे ही आप कोई इसके अंदर ईमेल या आपका मेल या आपका इमेज ओपन होगा, या मैं चाहता हूँ कि मेरे जो वेब ब्राउजिंग के लिए मेरी जो है Google Chrome वो डिफ़ॉल्ट होए, कोई भी ब्राउजिंग करूँगा वो Google Chrome के अंदर ही होगी, ये नहीं कि मोजिला के अंदर होगी या फायरफॉक्स के अंदर होगी या किसी के अंदर, किसी भी ब्राउज़र के अंदर होगी। तो इसलिए इसको मैंने डिफ़ॉल्ट सेट किया हुआ है। आप भी डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका ऑन स्टार्टअप। ऑन स्टार्टअप में क्या है आपका, यहाँ पे देखिए पहला है open the new tab page. इस पर क्लिक करने का मतलब है जब भी मैं कुछ ओपन करूँगा अपना ब्राउज़र वो एक न्यू Tab पेज के साथ ओपन हो।
सेकंड ऑप्शन है continue where you left off. इसका मतलब क्या है, जब भी आप किसी ब्राउज़र को ऑफ़ कर देते हैं, जैसे मैं इसको ऑफ़ कर दूंगा तो जो भी मेरी लास्ट टाइम पे ही ओपन था, अगर मैं इसको दोबारा अगेन ओपन करूंगा तो ये मेरा यहीं से ही ओपन होगा। जो मैंने लेफ़्ट किया था पेज लास्ट टाइम में, उसी से ही मेरा ब्राउज़र ओपन हो। या फिर मैंने ओपन किया हुआ है ओपन ए स्पेसिफिक पेज, जो मैंने सेट किया हुआ है कि जब भी मैं ब्राउज़र ओपन करूँ मेरा Google Chrome के साथ ही मेरा ब्राउज़र ओपन हो। इसको आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, जो भी चाहते हैं कि यूट्यूब के साथ आपका ओपन हो तो यूट्यूब का आप यहाँ पे क्या सकते हैं यूआरएल दे दीजिए और उसको ऐड कर दीजिए। इससे होगा क्या, जब भी आप अपने ब्राउज़र को ओपन होंगे सबसे पहले आपका यूट्यूब का ही पेज ओपन होगा। ठीक है, तो ये आपका थी आपकी सेटिंग। इसमें मैं बताता हूँ एडवांस सेटिंग के अंदर चलते हैं। एडवांस जो कि आपका नीचे ऑप्शन है, इसमें है लैंग्वेज। आप यहाँ से अपनी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, कोई भी जो आपकी मर्जी हो। इंग्लिश, मैंने इंग्लिश सेलेक्ट की है, जो भी आपकी लैंग्वेज हो, हिंदी, तमिल, जो भी आप चाहते हैं वो भी उसमें ऐड कर सकते हैं। ठीक है, offer translate page are not read, spell check, अपनी स्पेलिंग चेक भी चेक भी करा सकते हैं कि स्पेल चेक सही है, बेसिक स्पेलिंग चेक। ठीक है, यूज स्पेल चेक इंग्लिश में की स्पेलिंग जो चेक इंग्लिश में करे किस में करे आपका। और डाउनलोड, डाउनलोड ऑप्शन में क्या है आपका कि लोकेशन शो करेगा कि आपका जो डाउनलोड कर रहे हैं वो कहाँ पे जा रहा है। यहाँ से आप उसको चेंज भी कर सकते हैं उसकी लोकेशन को कि मेरे डाउनलोड कहाँ पे सेव हो। और आस्क करे हर वेर, क्या मतलब अगर मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो भी ऐसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे वो आपका इसी लोकेशन पे सेव हो जाएगा। पर मैं इसको ऑन कर रहा हूँ कि एवरी टाइम जब भी मैं डाउनलोड पे क्लिक करूँगा तो वो मेरे से पूछेगा कि मैं इसको कहाँ पे सेव करना चाहता हूँ, बट बाय डिफ़ॉल्ट मेरा इस लोकेशन पे मेरा शो होगा। प्रिंटिंग, ये आपका क्लाउड प्रिंटिंग है कि आप ऑनलाइन अपने ब्राउज़र से किसी भी प्रिंट को प्रिंट देना चाहते हैं तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एक्सेसिबिलिटी, ये भी आप अपनी तरफ से चेक कर सकते हैं कि क्या-क्या आपको इसमें फ़ीचर दिए हुए हैं। सिस्टम, सिस्टम की आपकी वो है कि continue running background apps, Google Chrome closed हो जाए, हार्डवेयर एक्सेलेरेशन है, ये आप चेक कर लीजिए आपको कहाँ कहाँ पे यूज है। प्रॉक्सी यूज करना चाहते हैं तो प्रॉक्सी सेटिंग आपसे यहाँ से यूज कर सकते हैं। और लास्ट ऑप्शन आपका रीसेट एंड क्लीन अप, अगर आप अपने ब्राउज़र को रीसेट कर देते हैं यहाँ पे रीसेट सेटिंग, तो जितनी भी आपके बुक मार्क, आपकी हिस्ट्री, सब कुछ आपका क्लीन हो जाएगा। यानी ब्राउज़र एक तरह से न्यू ब्राउज़र हो जाएगा। फर्स्ट टाइम इसे इंस्टॉल करते हैं उस टाइप से आपका ब्राउज़र शो करेगा रीसेट करने के बाद। और क्लीन अप कंप्यूटर भी आपका सेम ही है, आप जो हार्मफुल आपकी सॉफ्टवेयर है उसको आपका रिमूव करेगा। तो ये थी आपकी ब्राउ Google Chrome की ब्राउज़र कुछ सेटिंग, जो कि अभी इसमें एक पार्ट बाकी है एक्सटेंशन, जिसको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ डीपली कि एक्सटेंशन किस टाइप के एक्सटेंशन आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और चलते हैं, देखिए इसमें अबाउट क्रोम, अबाउट क्रोम में क्या होता है, आपका दिखाएगा कि आपका Google Chrome up to date है। अगर अपडेट नहीं है तो यहाँ से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर वो वर्क नहीं कर रहा है तो आपको रिपोर्ट भी कर सकते हैं Google Chrome के अंदर जाके। तो इस तरीके से आप अपनी सेटिंग को यूज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.